कि जो सही से चले उसकी सुनवाई नहीं आपके पास जाएक और बंदू तान दो तो तु तुरंत हो जाएगा इस तरह अगर सासन दोरा किया जाएगा तो में आत्महत्या करने गेम्के कि अमीरों के नहीं कि उनकी पहुंच होती है तो हमारी कोई पहुंच नहीं तो हमारा गिरा दिया गय है इस दिन भी लाइन लगा रहे हैं तो भी आई फी जा रहा तुरंद बोट देंगा रहा है नमस्कार मैं हुनराग पांडे आप देख रहे हैं न्यूज एटीन लोकल और इस समय मैं खड़ा हूँ सुतन्त प्रभार मंत्री किष्णा गौर के घर पे और जहां पे हमें एक दंपत्ती मिलें जानिंग उनकी समस्याएं कहा जा रहा है कि उनका छोटा सा बच्चा है अभी दिलिवरी हुई है और इससे पहले कि उनका घर गिरा दिया गया और इसके बारे मुनको जानकारी भी नहीं हुई उन्हीं से दाएक बात करते हैं जी सर क्या नाम लिखते हैं दीपक कुमार मिसरा लिखता हूं सर अच्छा क्या मैटर है कुछ पता नहीं सर अभी 2016 में फ्ला दिलिवरी का टाइम था तो इस बीच में मुझे बताया जा रहा है कि नगरनिगम और टैसिलदार SDM मिलके इसब लोगवागों के जरीए गिरा दिया गया हाजू बादी उस सभी के घर बने हुए हैं और मेरा गिरा दिया गया मुझे बताया जा रहा है कि सरकारी जगे पे जब कि आपने प्रोपर्टी खरीदी थी 2016 में खरीदी थी जी कितने महीने पहले गिराया गया जिसमें से नहां में बताया गया और अभी हम सब के पास जा रहे हैं कोई हमारी सुनवाई नहीं हो रहे हम SDM के पास भी गए थाना प्रभारी के पास भी गए और पिस्वसारं क पास भी गए मंत्री जी के पास हर जगह गए लेकिन हमारी सुनवाई कर नहीं है आज हम यहां आए है आप चाहिए तो फोटो वीडियो देख सकते हैं और हमारे पास 2016 से लेके अभी तक फोटो वीडियो है अभी उस घर में मैंने पूजा उजा सब काम कर लिया था और बस कि मैं बाला था कि अपने घर में भी विवाच्छिओं को लेके लिखे कि देश नहीं पा रहा हूं कुछ नहीं किया जाते हैं दो महीने की है और अभी आईस्यू से आ रही है और मेरे खुद के सीजेरियन हुई है तो मेरे टांके फट गए तो दुबारा टांके लगे वह भी खराब हो गए में लड़के भी आईस्यू से लेके आ रही हूं करें लोग भाग लेकिन आपके घर में जहां इतने बड़े-बड़े करके रख रखते हैं अमीरों के नहीं कि उनकी पहुंच नहीं होती है दूर दूर तक हमारी कोई पहुंच नहीं तो हमारा किरा दिया गया है जीजिदिन भी वह देना रहता है वोट उस दिन भी लाइन ल लगा रहे हैं हमी लाइन क्यों लगाए हर जगा सिर्फ हमी लोग लगाते हैं तो भी जनता लाइन लगा रही जा रहा तुरंद बोट दे के आ रहा है तो टोटल ले लिया दस लाक रुपे का भी अब यह देखिए आप इन्होंने पूजन हुआ ता घर का ग्रेह प्रवेश और उसके बाद घर गिराया गया है जब उस घर में नहीं थे आप नहीं थी अभी अभी बनाएं कंप्लेट किये थे 24 में 16 में खरीदे तो मेरी विवस्ता नहीं बनी यहां वहां से बड़े मुश्किल से कर्ज मिला इनका सोना पूरा गहरना गिर्भी करके और अभी करके हि इतनी जिए उमीद करें किसी से जहां जाओ तो लाइन लगा और चले जाओ कल मिलेंगे और कल कभी आता इन्हीं कब मिलेंगे आफेजी लोगों कोई नहीं संदा रहा है जो पहुँंचे पावर है पहुंचे जिसके पास घूंचे पास देने के लिए उसकी सुनवाई है व कोई बंदू पांदो तो तुरंट हो जाएगा उम्मीद करते हैं कि सासन प्रसासन आखे खोले और ऐसे जो आम जनता है जो सच में जिनको जरूरत है उनकी मदद की जाए हम कोई माफिया तो है नहीं मिलता है तो हम कपजा कहां से कर लेंगे बिल्कुल अच्छा मैं बता दू कि जमीन जबता सब्सक्राव सब्सक्राइब पना रहे हैं जो एक जो ढपना लगे यहां सब अब लोगों को पता पड़ा किि में उससी वीच्ट में किराया गया है किसी सो मेरे सामने आता मैं में बना रहा था यह रोक नहीं आ जाता मेंनों क Crisp अ सब कर लिया था पूजा मेरे हिंधूर में में ब्रामण हूं और मुgrund लोग और लोग बागों को सभी के बने हुए हैं कोई ऐसा नहीं कि मेरा बस बना था मतलब जब आप घर पे नहीं थे तब यह सब किया गया और जो मेरी लागत का सामान था तो लोग बाग ले गये हैं मुझे कुछ भी वहां से नहीं मिला कुछ भी तोड़ दिये सब पब्लिक लेकर चली गई सर मुझे कुछ भी नहीं मिला वहां से एक भी सामान नहीं मिला सब कुछ मैंने पूरा रेडी कर लिया था मुझे अपने घर पे जाना था मैं 20 साल से मत दाता हूं बाड नंबर 73 नाराय नगर कॉलोनी पे रहता हूं सिब प्रशासन द्वरा किया जाएगा तो मैं आत्महत्या करने के क्रिष्णा गौर जी के निवास पर आये हैं मेरे बसका कुछ भी नहीं बचा मेरा घर चलाना और बहुत मुश्किल हो गया है इन सब को लेके और लोग वागों से कर्ज लिया हूं तो मुझे प्रसर बना रहे ह और उनने मुझे देना है और बहुत बड़ा प्रस्ण खड़ा करता है मध्यप्रदेश के प्रशासन पर कि कैसे वह कदम उठाता है ये गरीब ठेले वाला उसका घर गिरा दिया जाता और थाने की जमीन से कबजा नहीं हटवा पाता है प्रशासन तो यह बहुत बड़ा के तुझ की जमी जमीन से कि जमी मुझे लेता है